तो आज दुपैर को मेरे हभी का फोन आया था कि कुछ डिफरेंट डिश बनानी है वेज खाके खाके बिकोज हम शावन मन पालते हैं नॉनवेज नहीं खाते शावन मन में पूरा तिल गंपती तो मैंने सोचा कुछ डिफरेंट बनाये जाया आज वेज में तो जस्त मैं ड्रोगर्स चेक कर रहे थी किछन में तो मुझे ये वेज हका नूडल्स का पैकेट में गया है ये बहुत ही टेस्टी है इसका टेस्ट बहुत अच्छा है तो आएम गईं टो मेक संथिंग डिफरेंट इंड हका नूडल्स में बनाती हूं लेकिन इसमें मैं वेज sेजवान हका नूडल्स बना के इसमें थोड़ा चाइनिज तच दोंगी पानी रखा है तो इसमें मेरे टूटेबल सुन ओईल डाला है सो डाट नूडल स्टिकी न हो और यह गए नूडल्स तो इसे हम 2-3 मिनिट्स बॉइल कर लेंगे अब इसे चाचनी में डालके पानी निकाल लेते हैं तो इसे हम 15-30 मिनिट तक ऐसी रख देंगे सो दर इसका पानी पूरा निकल जाए तब तक हम सब सबजिया काट लेते हैं तो यहां पर हमारे नूडल्स अच्छी तरह सी फूल गये हैं आप लोग देख सकते हो इसका पानी फूल निकल गया है तो यहां पर मैंने कट किया हुआ है ओनियन और कैप्सिकम और यहां पर सब सॉसिस यह हम इसमें आड़ करने वाले हैं तो यहां पर मैंने गया सब्सक्राइब करके कड़ाई रखी हुई है और उसमें वन टेबल स्पून ऑईल डाला हुआ है क्योंकि मैं ज्यादा ओईल कंजूम नहीं करना चाहती है तो यहां पर मैंने चार पाच जारलिक और वन इंच अध्रक लिया हुआ है इसमें अच्छी तरह से बून लेना है ताकि इसका फ्लेवर इसमें आ जाए नेक्स्ट हम इसमें आड करेंगे प्याज तो अमरा ओनियन आच्छी तरह से ब्राउल हो गया है हलका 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 तो इसमें अभी कैप्सिकम एड करेंगे अब इसमें जाएगा वन टेबल स्पून डाख सोया स्पून ब्रीन चिली स्पून हाफ टेबल स्पून शेजवान चत्मी और वन टेबल स्पून टमाटो केचप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें जाएंगे नूडल्स इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं सो गाइस हमारे शेजवान नूडल्स आर रेड़ी शेजवान नूडल्स आर रेड़ी तो इट इस याँ मेरे रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे डेफिनेटली कॉमेंट करके बताएगा वेज हकका नूडल्स आर डेफिनेटली ट्राइगा के रेकेगा बहुत अच्छी बनी है सो प्लीज वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दीजे मिलते हैं नेक्स वीडियो में